नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 20 दिसंबर 2021 और देख लेते हैं Indian Express के editorial Idea पेज से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो अभी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। आज आर्टिकल्स के नंबर तो देखो बहुत ज़्यादा हैं, पर हम तीन आर्टिकल्स डिटेल में देखेंगे, बाकियों की समरी लेंगे। डिटेल में देखने वाले आर्टिकल्स हैं उनमें से एक तो है जो जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी जिसकी रिकमेंडेशन अभी डेटा प्रोटेक्शन लॉ से संबंधित, डेटा प्रोटेक्शन बिल से संबंधित आई है, तो उसमें यहाँ पर तीन वीक पॉइंट्स बताए जा रहे हैं, तो वो तीनों वीक पॉइंट्स हम यहाँ पर हाईलाइट करेंगे। दूसरा जो आर्टिकल रहेगा वो ये कि farmers की सहायता कैसे की जा सकती है, एमएसपी की बजाय क्या एक ऑप्शन है। वैसे तो इस मुद्दे को देखो हमने पहले बहुत बार डिस्कस कर लिया है, तो ये हमारा तीसरे नंबर का आर्टिकल होगा जिस पे हम ये फोकस करेंगे कि हाँ जी, मतलब आज की इस Discussion में थर्ड नंबर थर्ड नंबर थ्री पे हम इस आर्टिकल को डिस्कस करेंगे कि farmers की कैसे सहायता की जा सकती है। और फिर ये है नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे में जो भी डेटा भी रिलीज़ किया गया है, तो बोलो उसको एक बार अगर एनालाइज किया जाए तो वो एक बिग पिक्चर शो नहीं करता है। रियलिटी तो सेंसस से ही पता पड़ेगी जब जनगणना होगी, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से इस आर्टिकल को देखेंगे। बाकी जो बचे हुए आर्टिकल्स हैं एक बार उन पर हम लास्ट में समरी पॉइंट ऑफ व्यू से नज़र नज़र डाल लेंगे। तो चलिए देखते हैं डिटेल में अब इन तीनों आर्टिकल्स को। तो जो फर्स्ट आर्टिकल है that is a weak bulwark. इस आर्टिकल को देखो लिखा है यहाँ पर अपार गुप्ता और वृंदा भंडारी ने। आर्टिकल का जो मेन कंटेक्स्ट है वो देखो आपको पता ही है कि अभी दो साल के डेलिब्रेशन के बाद में पार्लियामेंट्री जॉइंट कमेटी ने पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल 2019 के ऊपर एक अपने रिकमेंडेशंस की एक लिस्ट दी है, बड़ी सारी रिपोर्ट है वो सबमिट की है। ऐसे में अब उसी के बेसिस पे जहाँ तक है डिबेट होंगे पार्लियामेंट में। इसके आगे डेटा प्रोटेक्शन बिल 2021 उसकी ड्राफ्टिंग भी इन्हीं रिकमेंडेशंस के बेसिस पे हो सकती है। देखो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा के एस पुट्टास्वामी जजमेंट के तहत बार बार ये कह चुके हैं और ये चीज़ हम बार बार बात कर चुके हैं कि राइट टू प्रिवेसी एक फंडामेंटल राइट है और उस चीज़ को हम कैसे भी करके इग्नोर नहीं कर सकते। तो राइटर्स फर्स्ट कंसर्न जो रेज करना चाह रहे हैं यहाँ पर, ये जो रिकमेंडेशंस आई हैं उनके बेसिस पे कि राइट टू प्रिवेसी की बजाय, इंडिविजुअल इंटरेस्ट की बजाय आपने स्टेट के कंसर्न्स को ज़्यादा लेजिटिमाइज कर दिया है। That means सरकार की जो पावर होनी चाहिए बोला वो ज़्यादा पावरफुल कर दी गई है एक इंडिविजुअल के इंटरेस्ट की, की कंपैरिजन में। जैसे कि हमने देखा इस बिल का नाम क्या होगा, डेटा प्रोटेक्शन बिल, ठीक है, 2019 में था तो 2019 का था। अब इसमें चेंजेस ला करके ड्राफ्ट में फिर से बिल इंट्रोड्यूस किया जाएगा तो जी ये बिल हो जाएगा 2021 का। तो ऐसे में राइट टू जो राइट टू प्रिवेसी है फंडामेंटल राइट, तो बोलो उसको इग्नोर करते हुए सेंट्रल गवर्नमेंट को फेवर ज़्यादा कर रही है इस पर्टिकुलर कमेटी की जो रिकमेंडेशंस आई है वो। तो इसमें बोला तीन कंसर्न्स हम नोटिस कर रहे हैं। पहला तो ये कि डेटा प्रोटेक्शन बिल 2021 पे ये क्वेश्चन आएगा कि सर्विलियंस से संबंधित जो भी रिफॉर्म्स अभी लाए गए हैं, सर्विलियंस का मतलब हो गया कि जो सरकार है या फिर जो स्टेट है वो अपनी तरफ से एक इंडिविजुअल की एक्टिविटीज़ पे अगर नज़रें गड़ा करके रखे तो उस केस में कोई लगाम नहीं लगाने की बात की गई है सरकार पर। ठीक है, इससे पहले आप देखोगे कि जब डेटा प्रोटेक्शन बिल 2018 में जब ड्राफ्टिंग हुई थी ना, जिस जब फर्स्ट ड्राफ्ट तैयार हुआ था उस टाइम पर एक कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की गई थी, B N Srikrishna committee, justice B N Srikrishna committee, और उन्होंने ये कहा था कि स्टेट को सर्विलियंस होने की ज़रूरत नहीं है या सर्विलियंट होने की ज़रूरत नहीं है कि आप किसी की आ, मतलब जो डेली रूटीन के एक्टिविटीज़ है उनके ऊपर नज़रें गड़ा करके रखो, तो इससे क्या होगा, राइट टू प्रिवेसी कॉम्प्रोमाइज़ होगा। पर जब ये जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी की जो रिकमेंडेशंस आई है, बोला उसमें कोई ऐसा प्रोविज़न नहीं है, इवन स्टेट के फेवर में, सरकार के फेवर में इंटरेस्ट या फिर सिक्योरिटी का नाम लेकर के, नेशनल इंटरेस्ट और स्टेट की सिक्योरिटी का नाम लेकर के ये कह दिया कि सरकार अगर विजिलेंट रहती है तो बोलो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो एक तो बोले राइट टू प्राइवेसी कॉम्प्रोमाइज़ हो रहा है जो कि नहीं होना चाहिए। जबकि आप देखो कि हमारे यहाँ पर ऑलरेडी कुछ ऐसे डेटा प्रोटेक्शन जैसे ऐसे प्रोविजंस है जिसकी वजह से हम साइबर सिक्योरिटी ये इंश्योर करना चाहते हैं और उनके लिए एंटिटीज भी स्टैब्लिश्ड हैं। फॉर एग्जांपल एक तो crime crime and criminal trafficking network and system CCTNS हमारे पास में अवेलेबल है। इसके अलावा एक सेंट्रल मॉनिटरिंग सिस्टम CMS भी अवेलेबल है, या फिर नेशनल इंटेलिजेंस ग्रिड जिसको नेट ग्रिड भी बोलते हैं शॉर्ट में। तो बोले इन तीनों इंस्टीट्यूशंस के अवेलेबल होने के बावजूद भी इन तीनों इंस्टीट्यूशन का कोई मेंशन नहीं किया गया है इस डेटा प्रोटेक्शन लॉ से संबंधित जो रिकमेंडेशन दी गई है जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी के द्वारा। तो बोले ये रिकमेंडेशन जब ऑलरेडी एग्जिस्टिंग एंटिटीज से संबंधित ही नहीं होगी तो फिर कैसे आप डेटा को सिक्योर करा पाओगे। तो पहला मुद्दा तो देखो ये आ गया कि भाई डेटा की डेटा की जो प्रिवेसी है उसकी बजाय स्टेट को ज़्यादा रेफरेंस में रखा गया है जो भी रिकमेंडेशंस दी गई है, और एग्जिस्टिंग जो एंटिटीज है जो कि साइबर सिक्योरिटी इंश्योर करती है बोले उनके बारे में कोई कंटेक्स्ट ही नहीं है यहाँ पर रिकमेंडेशंस में। दूसरा पॉइंट ऑफ कंसर्न यहाँ पर यह आ जाता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट के जो डिपार्टमेंट्स हैं उनको छूट दी जाती है इस डेटा प्रोटेक्शन बिल 2021 के तहत कि जी क्लॉज 35 में कि जी अगर कहीं पर भी कोई भी डेटा अगर एक्सेस करना पड़े, वही बात नेशनल सिक्योरिटी हो रही है, तो उस केस में बोले जो डिपार्टमेंट है सरकारी दफ्तरों के अंदर जो काम करने वाले ऑफिशियल्स हैं बोले उनके ऊपर ज़्यादा कार्रवाई के लिए कोई प्रोविज़न नहीं किए गए हैं अगर वो डेटा एक्सेस करते हैं। तो एग्जैक्टली वही पहला पॉइंट यहाँ पर आप रेप्लिकेट होता हुआ देख सकते हो कि स्टेट सर्विलियंट होता चला जाएगा और वहां पर कोई लगाम की बात नहीं की जा रही है इस डेटा प्रोटेक्शन बिल 2021 में, जो कि श्री कृष्णा कमेटी के बिल्कुल अगेंस्ट में है। तो ये एक ही चीज़ यहाँ पे बताई जा रही है कि आप छूट कैसे दे सकते हो किसी भी एंटिटी को, अगर गलत है तो गलत है, फिर वो सरकारी आदमी हो चाहे कोई दूसरा आदमी हो। इसके आगे अगर देखें 2018 में जब ये डेटा प्रोटेक्शन बिल ड्राफ्ट किया गया था ना, तो उस टाइम पर ये कहा गया था कि अगर कहीं पर भी कोई भी डेटा एक्सेस किया जाए बी एन श्रीकृष्णा कमेटी के रिकमेंडेशन के बेसिस पे कि लीगैलिटी, नेसेसिटी एंड प्रोपोर्शनैलिटी, इन तीनों चीज़ों को चेक किया जाएगा। लीगैलिटी कि क्या वैध तरीके से डेटा को या फिर किसी भी इंडिविजुअल की इंफॉर्मेशन को एक्सेस किया जा रहा है, क्या ज़रूरी ही है कि करना ही पड़ेगा, नहीं करेंगे तो हो सकता है बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाए, और ये प्रोपोर्शनैलिटी कितनी इंफॉर्मेशन को आप एक्सेस कर रहे हो, तो बोलो वो चीज़ें यहाँ पर नहीं इंक्लूड की गई। और श्री कृष्णा कमेटी के हिसाब से अगर देखें तो ये एक डेंजरस ट्रेंड है, वो मुश्किल है, डेंजरस ट्रेंड चल रहा है जिसमें स्टेट लगातार सर्वेलियंट होता चला जा रहा है। इसके आगे ये बोल रहे हैं कि डेटा प्रोटेक्शन बिल 2021 में, ठीक है, रेक्टिफाई करने की ज़रूरत थी कुछ प्रॉब्लम्स को, वो रेक्टिफाई नहीं की गई जो कि ऑलरेडी एग्जिस्टिंग मतलब जो बिल था उसमें प्रॉब्लम थी, जिसमें आप देख सकते हो कि जो दूसरे लॉज हैं, जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग लॉज हैं, उसके कंपैरिजन में इस लॉ को प्रीमेसी दी गई है, क्योंकि और भी डेटा प्रोटेक्शन के लिए हमारे पास में प्रोविज़न ऑलरेडी अवेलेबल है। सेकंड चीज़ यहाँ पे बताई जा रही है कि गवर्नमेंट एजेंसीज हैं वो जो कोई भी डेटा एक्सेस करे तो उसके लिए प्रॉपर फेयर मैनर में उनके पास में प्रोसीजर को फॉलो करना चाहिए। जैसे डेटा की रिक्वायरमेंट है तो उनका डेटा एक्सेस करने का तरीका जस्ट होना चाहिए, फेयर होना चाहिए और उनके पास में एक प्रॉपर रीज़न होना चाहिए कि हाँ हम क्यों कर रहे हैं, और एक प्रोपोर्शनैलिटी, ये हमने देख ही लिया ऊपर। तो बोले इन वैल्यूज़ को कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होने देना चाहिए किसी भी केस में, ठीक है। इसके आगे बता रहे हैं कि दूसरे तरीके से गवर्नमेंट जो है उनको अपनी तरफ से छूट देने की बजाय यहाँ पर अपने जो भी नेशनल सिक्योरिटी या पब्लिक ऑर्डर को मेंटेन करने की बात की जा रही है तो उस केस में सरकारी ऑफिसर या सरकारी दफ्तरों के ऊपर भी लगाम लगानी ज़रूरी हो जाती है। इसी तरीके से तो सेंट्रल गवर्नमेंट को ज़्यादा पावरफुल बनाने की बात की जा रही है, इसीलिए यहाँ पर ये हम एक तीन पॉइंट्स देख रहे हैं, दूसरा पॉइंट अभी हमारा हमारा अभी चल ही रहा है। इसके अलावा नेशनल सिक्योरिटी कंसर्न्स को लेकर के आप अगर हर जगह पे एक स्टेट जो है अपना रूल प्ले कर अपना रोल प्ले करना शुरू कर देगा कि हाँ भाई राष्ट्रीय सुरक्षा के चलते हमें ये काम करना पड़ेगा, तो बोले ये तो आप ऑलरेडी जो इंटरनेशनल ट्रेंड है उसको भी तो अंडरस्टैंड करो। जैसे यूनाइटेड किंगडम का यूके का डेटा प्रोटेक्शन एक्ट है 2018 का, उसमें सीधी सी बात है कि नेशनल सिक्योरिटी का नाम लेकर के आप पूरे एक्ट में कहीं पर कोई प्रोविज़न ना करो, ये बात ठीक नहीं है। मतलब वहाँ पर क्या है कि नेशनल सिक्योरिटी के कहने पे एग्जम्पशन जो दी जाती है, छूट जो दी जाती है, वो आप पूरे एक्ट के अंडर में नहीं है। हाँ, कुछ स्पेशल प्रोविजंस के बारे में मेंशन कर सकते हो कि national security, public order, morality, इसके लिए नुकसानदायक अगर कोई चीज़ होती है तो वहाँ पर लगाम लगाई जाएगी। और हमारे जबकि कानून के अंदर ऐसा कोई प्रोविज़न नहीं है। जो एक्सेप्शन का जो रूल है वो पूरे कानून पे एप्लीकेबल है, पूरे लॉ पे एप्लीकेबल है, पूरे बिल पे, जबकि यूनाइटेड किंगडम में कुछ क्लॉज में ही ये प्रोविज़न किया हुआ है। इसका मतलब नेशनल सिक्योरिटी को भी वो प्रोपोर्शनैलिटी वाला सेगमेंट आना यहाँ पर ज़रूरी है।
ठीक है, हमारे यहाँ पर एग्जम्पशन का रीज़न क्या होगा क्या नहीं होगा, उसके पीछे पार्लियामेंट में पूरी प्रोसीडिंग्स होनी चाहिए, तब जाकर के छूट देनी चाहिए। इवन हमारा जो अभी ये जो 2021 का जो बिल ड्राफ्ट हो रहा है, बोलो उसमें आरटीआई की प्रोसीडिंग से भी छूट तक मिली हुई है, तो बोलो गवर्नमेंट के ऊपर तो फिर इसका मतलब कोई लगाम ही नहीं लगाई जा पाएगी, सरकार तो इस तरीके से मिसयूज कर सकती है इस डेटा प्रोटेक्शन लॉ का। ठीक है, तो दूसरा मुद्दा आ गया सरकारी दफ्तरों को छूट से संबंधित। तीसरा फिर मुद्दा आ जाता है कि इस डेटा प्रोटेक्शन बिल 2021 की बात करें तो इसमें एक डेटा प्रोटेक्शन अथॉरिटी कॉन्स्टिट्यूट की जाएगी, ये हमने देखा। बोलो बी एन श्रीकृष्णा कमेटी ने तो अपनी तरफ से कहा था कि इसमें जुडिशियरी का इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए प्रॉपर, जब भी कोई अपॉइंटमेंट्स की जाए। Chief justice of India as a chairperson काम करें और बाकी जो मेंबर्स हैं उनका अपॉइंटमेंट प्रॉपर हो। पर अभी जो रिकमेंडेशंस आई है बोलो उसमें इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सेक्रेटरी, इसके अलावा जो इन्वॉल्व मेंबर्स होंगे वो अटॉर्नी जनरल हो जाएंगे, आईआईटी के डायरेक्टर होंगे, आईआईएम के डायरेक्टर होंगे, और इनको सबको इस, अ, मतलब नॉमिनेट कौन करेगा, जो भी नॉमिनेटेड मेंबर्स होंगे इस डेटा प्रोटेक्शन अथॉरिटी में, वो सारे के सारे सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा नॉमिनेटेड होंगे। तो बोला सेंट्रल गवर्नमेंट की ही सारी पकड़ यहाँ पर दिखाई जा रही है, जबकि इसका उलट यूके का जो डेटा प्रोटेक्शन अथॉरिटी है ना, वहाँ की डेटा प्रोटेक्शन एक्ट के अंडर में जो अथॉरिटी है उसमें इंफॉर्मेशन कमिश्नर जो है उसकी appointment fair and open competition के तहत होगी, जिसमें कैंडिडेट को पार्लियामेंट्री सेलेक्ट कमेटी के सामने जाना होता है और फिर उसके बाद में अपॉइंटमेंट होगा। और पार्लियामेंट्री सेलेक्ट कमेटी के पास में जाना और फिर अपॉइंटमेंट लेना, ये अपने आप में बहुत ही ओपन बात हो चुकी है, क्योंकि यहाँ पर फिर ऑपोजिशन का रोल भी आ गया। ठीक है, तो इस केस में बोला सेंट्रल गवर्नमेंट की बजाय एक बैलेंस मैनर में अपॉइंटमेंट होने की ज़रूरत है। इसके अलावा जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी ने जो अपनी तरफ से रिकमेंडेशन दी है जिसके तहत डेटा प्रोटेक्शन बिल 2021 फॉर्म किया जाएगा, इसमें क्लॉज 87 की बात करें तो अथॉरिटीज़ हैं वो सेंट्रल गवर्नमेंट की कंसेंट के अंडर में बाउंडेड रहेंगी। तो इसमें तो सेंट्रल गवर्नमेंट को आपने और ज़्यादा पावरफुल बना दिया। तो ज़रूरत है एक बैलेंस बनाने की। देखो गवर्नमेंट की एजेंसीज हैं वो वहाँ पर अगर एक दूसरे को चेक एंड बैलेंस करके नहीं चलेगी ना, तब तक वो डेमोक्रेसी को अपलिफ्ट करने में सक्सेसफुल नहीं हो सकेगी। तो यही चीज़ यहाँ पे बताई जा रही है कि जिस तरीके से ऑफिशियल सीक्रेट सीक्रेट्स एक्ट आया था उस टाइम पर ये बोला था कि ये सीक्रेट्स को, अ, प्रोटेक्ट नहीं करेगा, ये तो ऑफिशियल्स को प्रोटेक्ट करेगा। तो बोला ऐसा ही कुछ यहाँ पर जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी की जो रिपोर्ट आई है अभी उसमें नज़र आता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट को प्रोटेक्ट करने की बात की जा रही है, सेंट्रल या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट ही नहीं, जनरली आप देख सकते हो गवर्नमेंट के प्रोटेक्शन की ज़्यादा बात की जा रही है। तो ऐसे में सर्विलियंट स्टेट बन जाए तो वो भी ठीक बात नहीं है, क्योंकि राइट टू प्राइवेसी हमारा एक फंडामेंटल राइट है आर्टिकल 21 के अंडर। ओके, आगे चलते हैं। ये तीन पॉइंट्स थे, तीनों को हमने अच्छे से समझा।
क्रिटिसिज्म था कि क्या कमियां हैं इस रिपोर्ट में, ठीक है जी, और इसका क्या सोल्यूशन हो सकता है। ये हमने यूके वाला जो रिकमेंडेशन दिया है वो देखो, यहाँ पर आपने नोटिस किया कि हमने या तो बी एन श्री कृष्णा कमेटी का नाम लिया है या फिर यूके में जो डेटा प्रोटेक्शन लॉ आया था उससे संबंधित। तो यही आपके रिकमेंडेशन या आपके सजेशन हो जाएंगे कि कहीं पर भी कोई कमियां हैं इस कमेटी के रिकमेंडेशन में तो बोले ये करेक्शन होने चाहिए। ठीक है, आगे चलते हैं। Next article survey in perspective. Article को देखो, यहाँ पे लिखा है K S James and U S Mishra ने। देखो अभी रिसेंट जो, जो डेटा रिलीज हुआ है national family health survey round five का, जिसमें पॉपुलेशन हेल्थ इंडिकेटर इनके ऊपर बहुत ध्यान दिया गया है, उसमें से एक इंडिकेटर पे यहाँ पर फोकस किया जा रहा है, वो ये है कि सेक्स रेशियो जो है वो राइज हुआ है पिछले राउंड्स के कंपैरिजन में। अगर देखें national family health survey round four, four के कंपैरिजन में अगर फाइव को कंपेयर करें तो बोले उसमें इंप्रूवमेंट देखने को मिला है कि हज़ार मेंस के कंपैरिजन में एक हज़ार बीस औरतें हमारे यहाँ पर हो गई। तो ये अपने आप में एक आप देख सकते हो कहाँ तो नौ सौ की रेंज में रहती है हमारी यहाँ पर सेक्स रेशियो की बात करें, और कहाँ हज़ार से ज़्यादा हो गई। तो इतनी जल्दी इतना कुछ होना एक अपने आप में अप, सरप्राइजिंग तो है ही। तो बोला एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी अटेंशन दिया जा रहा है इस, इस बात को पर्टिकुलर। तो बोले इसके ऊपर हमें थोड़ा सा समझने की ज़रूरत है कि इसमें सबसे बड़ी कमी है सेंसस दो हज़ार इक्कीस का ना होना, क्योंकि जो ये नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे हो रहे हैं ये तो फैमिली फोकस्ड है। अब फैमिली फोकस्ड हैं तो फैमिली में तो सीधी सी बात है, मर्द है या फिर मेल है, सॉरी मेल है, वो तो देखो निकल जाएंगे जॉब करने के लिए बाहर, घर पे कौन रह जाती हैं फिर फीमेल्स। तो जब आप मेल्स को जो कि अपने इंस्टीट्यूशंस में ऑक्यूपाइड हैं वहाँ पर आप उनकी काउंटिंग कर नहीं रहे हो क्योंकि वो फैमिली हेल्थ सर्वे है, और फीम वहाँ पर फैमिली के जाके सर्वे करते हो तो उसके हिसाब से तो आपको यही लगेगा ना कि हाँ वाकई में औरतों की संख्या ज़्यादा हो रही है, फीमेल्स की काउंटिंग ज़्यादा आ रही है, सेक्स रेशियो राइज हो रहा है। तो बोले ये कहीं ना कहीं क्वेश्चन राइज करता है कि आप किस डेटा पर रिलाई कर रहे हो। हाँ, इसका मतलब ये नहीं है कि नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे का डेटा गलत है, डेटा गलत नहीं बताया जा रहा है। यहाँ पर यह बताया जा रहा है कि नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे जो है उसके पास में जो सर्वे सैंपल सर्वे जो है, सैंपल जो है वो फैमिली ओरिएंटेड है, घरों पर ओरिएंटेड है, घरों से बाहर जो लोग निकले हुए हैं उनके ऊपर सर्वे नहीं किया जाता है। ठीक है, जबकि सेंसस क्या करती है, एक कॉम्प्रिहेंसिव मैनर में हर एक इंडिविजुअल के बारे में पूरी डिटेल गेन करती है, तब जाकर के जो हमारे पास में डेटा अवेलेबल होता है वो हमें रियल हमारी स्टोरी निकाल के लेके आता है। ठीक है, दूसरी तरफ जो सर्वे का कॉम्पोजिशन ही हमने ऑलरेडी देख ही लिया कि आप कंपेयर कैसे कर सकते हो। हाँ, ये बात ठीक है कि हमें national family health survey round five का डेटा कंपेयर करना चाहिए national family health survey राउंड फोर के साथ में, तो बोलो वहाँ पर थोड़ा ठीक हमें डेटा मिल जाएगा। इसके आगे नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे जो है, ये बात ठीक है कि अभी तक का वर्ल्ड का सबसे बड़ा हाउस होल्ड सर्वे हुआ है, ये जो पांचवें राउंड का हुआ है, जिसमें लगभग छः लाख छत्तीस हज़ार छः सौ निन्यानवे पर घरों पर जाकर के और सर्वे किया गया है। पर मुद्दा क्या आ जाता है भाई, सवाल ये है कि आप कैसे कह सकते हो कि हाँ सेक्स रेशियो एकदम से राइज हो चुका है, क्योंकि वही सेंसस का आएगा। बाकी हाँ 2015-16 में जो नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे का पाँच चौथे राउंड का जो डेटा है उसमें देखें तो 991 वुमेन हुआ करती थी 1000 मेंस के कंपैरिजन में, राइट। अभी 2019 से 21 का जो सर्वे हुआ उसमें 1020 हो गई हैं 1000 मेंस के कंपैरिजन में। तो ये बात ठीक है, इंप्रूवमेंट तो है, पर वही चीज़ है कि हम देखें सही में तो मुश्किलें थोड़ी सी ये है कि हाँ सेंसस के बेसिस पे जो डेटा आएगा वो हमें कॉम्प्रिहेंसिव मिलेगा। एक चीज़ ये बताई जा रही है कि जो वुमेन के लिए जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी है वो भी इम्प्रूव हुई है, ठीक है ना। दो हज़ार चौदह अठारह चौदह अठारह के बीच की टाइम की देखें तो औरतें अब लगभग ढाई साल ज़्यादा जीती हैं पहले के कंपैरिजन में। इसका मतलब मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट है वो भी रिड्यूस हुई है। इसके अलावा विमेन एम्पावरमेंट, न्यूट्रिशनल वैल्यू, ठीक है, फूड इनटेक, ठीक है, विमेन एम्पावरमेंट, ये सारी चीज़ें पॉसिबल हो पाई है, इसमें कोई किंतु नहीं है। पर जितना हम ये कहें कि हाँ जी पूरी पॉपुलेशन में सेक्स रेशियो इतना ज़्यादा राइज हो गया, वो थोड़ा सा हमें समझने की ज़रूरत है। इसके अलावा आगे देखें, एक सर्वे को और कोट कर, कोट कर रहे हैं राइटर यहाँ पर कि इंडियन ह्यूमन डेवलपमेंट सर्वे की अगर बात करें तो उसमें भी यही ट्रेंड ऐसा कुछ था कि 2011-12 के टाइम पे 1000 मेंस के कंपैरिजन में 1004 औरतें हैं। पर सवाल ये है कि ये तो कंपैरिजन आपने किस बेसिस पे किया, वही फिर से कि आप human development, Indian human development पर उस टाइम पर 2011 की सेंसस में क्या है, आपको भी पता है कि सेक्स रेशियो कम है हमारे यहाँ पर, मेल्स के कंपैरिजन में फीमेल्स कम है। फिर बात में यह आ जाती है कि इंडिया में सेक्स रेशियो का अगर ट्रेंड देखें तो बिल्कुल ठीक है, ऐसी बात भी नहीं है कि डेटा बिल्कुल गलत है, एम्पावरमेंट हुआ है, पर जो जेंडर बैलेंस की हम बात कर रहे हैं उस जेंडर बैलेंस को हमें थोड़ा समझने की ज़रूरत है। वो कैसे है कि देखो अलग-अलग सेक्शन में, जैसे मान लो कि जीरो से छः साल के बच्चे हैं, यंग हैं या फिर ओल्ड एज हैं, इस तरीके से हम अलग-अलग सेगमेंट्स में भी कंपैरिजन करते हैं। बोलो वो चीज़ भी यहाँ पर नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे में ज़्यादा ध्यान नहीं दी जाती है। फॉर एग्जांपल अगर यंगस्टर्स की अगर बात करें तो उनमें तो हो सकता है कि 948 लड़कियां हैं हज़ार लड़कों के कंपैरिजन में, बूढ़ों की बात करें तो वहाँ पर आपको पता पड़ेगा कि जो ओल्ड लेडी हैं या ओल्ड वुमेन है उनके नंबर्स आउट नंबर करते हैं किसको, मेंस के नंबर्स को, मतलब मेंस के कंपैरिजन में वुमेन ज़्यादा है ओल्ड एज में। और बच्चों की अगर बात करें तो कुछ स्टेट्स में आपको दिखेगा कि कहीं पर लड़कियां ज़्यादा है, कहीं पर लड़के ज़्यादा हैं। तो बोला ओवरऑल पूरे इंडिया की इमेज अगर देखें तो ये जो सैंपल सर्वे है ये कितने पे हुआ है, 6 लाख फैमिलीज पे, जबकि करोड़ों में तो फैमिलीज है हमारे यहाँ पर। तो उस केस में इसके ऊपर हम 100% ये रिलाई करके ये नहीं कह सकते कि हाँ जी बहुत ही सही पूरी हमारे यहाँ पर इन जो एम्पावरमेंट है या फिर जेंडर रेशियो है वो बहुत ज़्यादा इम्प्रूव हो रहा है। ठीक है, इसके आगे हमारे यहाँ पर ये भी देखने की ज़रूरत है कि अर्ली एज मोर्टेलिटी की रेट की बात करें, अब वो किसी भी वजह से हो अर्ली एज मोर्टेलिटी, चाहे अब फीमेल फीटिसाइड की जो प्रॉब्लम है वो सॉर्ट आउट हुई है कि नहीं हुई है, वो भी अपने आप में बहुत बड़ा मुद्दा निकल के आता है। इसके अलावा एंजाइटीज इस रिपोर्ट में थोड़ी सी ये और है कि सर्वे जितनी भी पॉपुलेशन पे किया गया है उसको हम ज़्यादा एग्जैजरेट ना करें तो ठीक रहेगा। हाँ, पर ये चीज़ ठीक है कि हम कुछ इंपॉर्टेंट कंक्लूजन निकाल सकते हैं ये अभी जो national family health survey conduct किया गया है उसके बेसिस पे। तो पहला जो कंक्लूजन है that is कि सेक्स रेशियो जो है सर्वे के बेसिस पे अगर देखें वो पूरा आप कह सकते हो कि आ, हम इस ऑब्टेन्ड डेटा को एग्जैक्टली पूरे कंट्री के लिए एज इट इज़ अप्लाई नहीं कर सकते। मतलब जनरल मैनर में हम नहीं कह सकते कि सेक्स रेशियो है वो राइज हुआ है। ये एक तो कंक्लूजन ये है। दूसरा कंक्लूजन ये है कि हाँ, पिछले पिछले जो नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे का जो डेटा है उससे हम अगर कंपेयर करें तो सेक्स रेशियो की जो सिचुएशन है वो इम्प्रूव हुई है, जो कि एनकरेजिंग है। ठीक है, इसके अलावा पब्लिक डोमेन की बात कर लो या फिर जो रिप्रेजेंटेटिवनेस है इस पर्टिकुलर सर्वे की, तो वो थोड़ी सी हमें एनकरेज करती है कि हाँ वाकई में पिछले कुछ सालों में हमारे यहाँ पर सेक्स रेशियो राइज हुआ है। तीसरा कंक्लूजन ये है कि सेक्स रेशियो में जो अभी चेंजेस आ रहे हैं वो वाकई में वेलकमिंग है, इसमें कोई किंतु नहीं है, पर जनरलाइजेशन को हम इम्प्लीमेंट करें उसके ऊपर लिमिटेशन है, और जो पहला कुछ था पॉइंट उसी से संबंधित है। ठीक है, तो ऐसे में बैलेंस बनाना सेक्स रेशियो में ये अपने आप में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, पर वही चीज़ है कि एक वाइड रेंज कंक्लूजन निकालना थोड़ा सा मुश्किलें पैदा कर देता है। चीज़ वही आ रही जो पहला पॉइंट था। तो ऐसे में बात यह है, और पांच फाइनल पॉइंट ये बताया जा रहा है कि सेक्स रेशियो इंडिया में बैलेंस हो गया है, इस ये चीज़ हम कंक्लूड कर दें ये थोड़ी प्रीमैच्योर होगी, क्योंकि हमारे पास में जब तक सेंसस का डेटा अवेलेबल नहीं होता ना तब तक हमें वेट करना चाहिए। तो ये कुछ चीज़ें बताई जा रही है यहाँ पर सेक्स रेशियो पे ज़्यादा उसी पे फोकस सारा था। ठीक है, तो नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे से संबंधित हमने जो प्रीवियस डिस्कशंस की है ना, उनमें से जो आपने पॉइंट्स ऐड किए हैं उसी में एक ये पॉइंट भी ऐड कर देना। ठीक है, आगे चलते हैं अभी।
नेक्स्ट आर्टिकल है how to help farmers. Article को लिखा है अशोक गुलाटी जी और श्वेता सैनी ने। देखो इस आर्टिकल में ये बताया जा रहा है कि बहुत सारे जो वर्ल्ड के लीडिंग कंट्रीज़ हैं, for example G twenty countries की अगर हम बात करें तो वहाँ पर हर एक कंट्री अपनी Agriculture को सपोर्ट प्रोवाइड करने के लिए काम करता है। और इसमें सबसे जो मेन पॉइंट आता है वो ये कि Agriculture में जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट का काम है उसमें ज़्यादा से ज़्यादा पैसा होना चाहिए, टैलेंट उसमें इन्फ्यूज़ होना चाहिए, जिससे कि सस्टेनेबल मैनर में और कॉम्पिटिटिव मैनर में एग्रीकल्चरल ग्रोथ को आप इंश्योर कर सको। दूसरी चीज़ ये कि Agriculture को हमें और ज़्यादा एक्सटेंडेड मैनर में, अगर एक कहते हैं ना कि हाँ वाकई में रेम्यूनरेटिव मैनर में अगर बढ़ाना है, फ़ायदे का सौदा बनाना है, तो ल्यूक्रेटिव मार्केट की एक्सेस है उसको हमें इंश्योर करनी होगी। मतलब जहाँ पर डिमांड ज़्यादा हो Agriculture प्रोड्यूस की, वहाँ उन मार्केट्स में हमारे प्रोडक्ट पहुँचे, ये हर एक देश कोशिश करता है, चाहे फिर वो डोमेस्टिक हो या फिर एक्सटर्नल हो। तो, तो देखो इसके लिए एक एफिशिएंट वैल्यू चेन बनाने भी ज़रूरत होती है, जैसे कि फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री को ज़्यादा प्रमोट करना, ठीक है, और उसके बाद में और प्रोसेस्ड फूड को आप बेच सकते हो बाहर, farmers का इन्वॉल्वमेंट करना, कोल्ड स्टोरेज क्रिएट करना जिससे कि पेरिशेबल आइटम्स को हम स्टोर कर सकें, टेक्नोलॉजीज़ का बेस्ट यूज़ किया जाना। तो बोले ये सारी चीज़ें होती हैं, तब मिलकर के आप इन सारी चीज़ों को कंबाइन करोगे ना, तब जाकर के एग्री सिस्टम को प्रॉपर मैनर में फंक्शनिंग में लेकर के आओगे, उससे फिर farmers की इनकम को आप ऑगमेंट कर सकते हो, बढ़ा सकते हो। बट डेमोक्रेटिक सिस्टम में क्या होता है कि पॉलिसीज है ना, वो हमेशा साइंटिफिक बेसिस पे नहीं बनती हैं। डेमोक्रेटिक सिस्टम में पॉलिसीज, ज़्यादातर पॉलिसीज, हर बार तो नहीं, मतलब कुछ बार कुछ टाइम तो ये होता है साइंटिफिक बेसिस पे काम हो, पर ज़्यादातर इन्फ्लुएंस कौन सा रहता है, फ्रीबीज का, लॉबीज का, वोट बैंक का, कि कहाँ पर हमें ज़्यादा वोट मिल रहे हैं, बोला वहीं पर। जैसे कि आपको पता है इलेक्ट्रिसिटी का बिल सेकंडों में माफ़ कर दिया जाता है, लोन जो है वो सेकंडों में माफ़ कर दिए जाते हैं। इसके अलावा जो पॉलिसी चॉइस है वो भी सब ऑप्टिमल बनाई जाती है, जिसकी वजह से लॉन्ग टर्म में इकोनॉमी, एनवायरनमेंट और farmers तीनों को नुकसान होता है, जो कि अभी रिसेंटली इंडिया ने देखा। ठीक है, तो सबसे पहला पॉइंट यहाँ पर उठाना चाह रहे हैं और इसी पे ओरिएंटेड पूरी बात है कि एमएसपी की बात करें। एमएसपी हमारे यहाँ पर पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं वो इस तरीके से यूज़ करती है जैसे कि ये एमएसपी के बेसिस पे farmers का बहुत फ़ायदा होता है। बट रियल सेंस में ये है कि एमएसपी की जो अभी डिमांड हो रही है कि हाँ जी लीगल राइट बना दो एमएसपी को, तो उसके पीछे राइटर ये बोलना चाह रहे हैं कि इसकी वजह से बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाएगा, ये एंटी फार्मर साबित हो जाएगी लॉन्ग टर्म में अगर हम इसको माइन्यूटली अंडरस्टैंड करें तो। ठीक है, देखो कोई वक्त आज के टाइम पे अगर देखें तो एमएसपी डिक्लेयर करने का जो वजह होती है वो क्या कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस की कम से कम इतनी सहायता तो मिल जाए एक फार्मर को। पर एमएसपी के बेसिस पे ही अगर हम सारी चीज़ों को ऑपरेट करना शुरू कर देंगे और मार्केट फोर्स को जो कि डिमांड एंड सप्लाई पे काम करता है उसको हमने एकदम साइड कर दिया, तो इसका नुकसान farmers को कैसे हो सकता है, वो ये कि मान लो एक हार्वेस्ट टाइम की बात करें जब फसल कट रही है और उस टाइम पे प्रोडक्शन शानदार हो गया। अब वो प्रोडक्शन शानदार हो गया, इसका मतलब किसानों के पास में स्टॉक बहुत शानदार है, चाहे गेहूं का हो, चाहे चावल का हो, चाहे दालों का हो, किसी भी कमोडिटी की बात कर लो, एग्रीकल्चरल कमोडिटी की, अगर उनके पास में स्टॉक बहुत ज़्यादा है तो वो मार्केट में आएंगे बेचने के लिए। अब बेचने की जब बात आएगी तो उनको जब लीगल राइट मिल गया ना एमएसपी का, तो जब बेचने की बात करेंगे तो जो प्राइवेट सेक्टर के जो इंडिविजुअल्स हैं या जो भी बिजनेस हाउसेज हैं वो जब परचेज करेंगे तो उनको लगेगा यार ये तो बहुत महंगा दे रहा है, अब की बार प्रोडक्शन भी अच्छा हो गया उसके बावजूद भी ये तो महंगा दे रहा है क्योंकि एमएसपी के बेसिस पे, तो वो उतना ही खरीदेंगे जितना उनको ज़रूरत है। या फिर हो सकता है कि जब कोई एमएसपी जब कम थी तो उस टाइम उसके पास उनके उन्होंने कुछ इकट्ठा कर लिया होगा, तो इस केस में इनका जो माल है जो एक्सेस में प्रोडक्शन हो गया वो बिक नहीं पाएगा। अब वो बिकेगा नहीं मार्केट में, तो ये तो पहली चीज़ तो farmers के पास में वो सड़ेगा अनाज। दूसरी चीज़ क्या हो जाएगी, अब सरकार को यहाँ पर अपना रोल प्ले करना पड़ेगा, सरकार इस अनाज को एमएसपी के बेसिस पे खरीदेगी। अब वो अगर खरीदती है सरकार तो उस केस में आप ये बताओ सरकार कितना खरीद लेगी। ऑलरेडी आपको पता है जो फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया है उसके गोडाउन्स में कितना एक्सेस में अनाज पड़ा है, जिसकी वजह से वहाँ पर चूहे खा रहे हैं और वो अनाज बर्बाद हो रहा है। तो बोले इस तरीके से डिमांड एंड सप्लाई का जो फोर्स प्रॉपर काम कर सकता था उस चीज़ को अगर आपने हटा दिया एमएसपी को लीगल करके, तो बोला farmers के लिए इस तरीके से डिजास्टर साबित हो सकता है ये, ठीक है। तो ये जो क्लियरिंग प्राइस है मार्केट में, जो डिमांड एंड सप्लाई के बेसिस पे जो प्राइस फाइनलाइज हो रही है, वो अगर एमएसपी से ज़्यादा है तब तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, पर एमएसपी से अगर ये क्लियरिंग प्राइस कम है तो मार्केट में जो ये Agriculture कमोडिटी है ना, ये ख़राब होती हुई रहेगी और पड़ी रहेगी, और ये सिचुएशन farmers के लिए ज़्यादा ख़राब साबित हो सकती है। और ये चीज़ हमने देखी भी थी, आपको ध्यान हो एक्सप्लेन पेज पे हमने Discuss किया था कि यूएसए में मिल्क प्रोडक्शन को प्रमोट करने के लिए एमएसपी जैसी ही नाइनटीन एटीज़, 1978 में ये डिक्लेरेशन कर दिया था कि जी हाँ, दूध के भाव हर साल 6% बढ़ा दिए जाएंगे। रिजल्ट क्या हुआ था, एक्सेस में मार्केट में मतलब सरकार के गोडाउन्स में चीज़ ही चीज़ भर दिया था, ठीक है, और उसकी वजह से farmers को भी नुकसान हुआ और सरकार के ऊपर कर्जा कितना बढ़ गया वो भी आप समझ सकते हो, क्योंकि फिर खरीदेगा कौन भाई। अब आपने एमएसपी कर दी, लीगल कर दी, अब लीगल करने के बाद में अगर मार्केट में वो चीज़ें बिकने के लिए आई तो भाई प्राइवेट सेक्टर वाले तो उतनी खरीदेंगे जितनी उनको ज़रूरत है।
सस्ता मिलेगा तो क्या पता वो ज़्यादा भी खरीद लें, पर अगर उनको पता है कि हाँ जी मुझे तो इतनी ही है ज़रूरत है, तो फिर प्राइवेट सेक्टर भी इस चीज़ में इंटरेस्ट नहीं लगाएगा, तो इकोनॉमी के लिए भी नुकसान वाली चीज़ हो गई। तो गवर्नमेंट देखो अभी हमारे यहाँ पर 23 क्रॉप्स के लिए एमएसपी डिक्लेयर करती है, जिसमें 7 तो सीरियल्स हैं, ये नाम आप देख सकते हो, 5 पल्सेज हैं और 7 ऑयल सीड्स हैं और पा-, 4 कॉमर्शियल क्रॉप्स हैं। ऐसे करके 23 क्रॉप्स के लिए किया जाता है। और इसमें मेन जो है सरकार के द्वारा प्रोक्योरमेंट जो होती है वो देखो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के अंडर में राइस और वीट की होती है। बाकी बचे हुए जो कमोडिटीज़ हैं उनकी इतनी ज़्यादा खरीदारी नहीं होती है। फिर भी आप देखो जितना सरकार की लागत आती है ना, जो इकोनॉमिक कॉस्ट आती है सरकार के ऊपर, उसका सरकार 90% तो सब्सिडी के तौर पे दे देती है। क्योंकि सीधी सी बात है कि सौ रुपये का अगर सौ रुपये का अगर गेहूं खरीदा है सरकार ने, तो सरकार उसको उ-, उस, उसको गेहूं को जब बेचेगी ना पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के अंडर में, तो सरकार को केवल 10 रुपये रिटर्न मिलते हैं, 90 रुपये तो खर्च हो गए या फिर सब्सिडी के तौर पे चले गए। तो इसमें कंज्यूमर बायस भी फिर बहुत ज़्यादा आ जाता है और इसका लोड फिर किसको उठाना पड़ता है, सरकार को, और सरकार की फिर फिस्कल पोजीशन है वो बिगड़ जाती है। तो ऐसे में farmers के लिए तो हमने सिचुएशन ऊपर देखी ही मुश्किल वाली, और सरकार की परिस्थिति भी बिगड़ जाएगी जो कि लॉन्ग टर्म में या फिर शॉर्ट टर्म में मुश्किलें पैदा कर देता है। तो बोला पीडीएस सिस्टम भी एक लिमिट तक ऑपरेट हो, जैसे कि हाँ भाई जो हमारे, अ, देश में जो बॉटम 30% पॉपुलेशन है उनके लिए अगर पीडीएस सिस्टम कर दे, या फिर इकोनॉमिक कॉस्ट जो है राइस और वीट की उनको थोड़ा सा मैनेज कर ले कि हाँ आज 1 रुपये किलो गेहूं, 2 रुपये किलो चावल ये बे-, बेचे जा रहे हैं, इनको थोड़ा सा राइज कर दे हल्का सा, है ना, इनके भाव सरकार जो पीडीएस सिस्टम के थ्रू दे, तो हो सकता है कि सरकार की थोड़ी सी फिस्कल पोजीशन ठीक हो, नहीं तो सरकार के लिए भी नुकसान वाली चीज़ है। फिर थोड़ी हिस्ट्री की बात करते हैं कि एमएसपी जो है वो तो 1965 में लाई गई थी, जिस टाइम पर हमारे हाल थे शिप टू माउथ। भाई परिस्थिति ऐसी थी कि जब जहाज में अनाज लोड होकर के आता था, जो श्रीलंका का भी हाल चल रहा है, जहाज में जब अनाज लोड होके आता था तो लोग फिर पेट भर के खाना खा पाते थे और अमेरिका जैसे देश हमें परेशान करते थे। तब फिर हमारे यहाँ पर ग्रीन रेवोल्यूशन के टाइम पे 1967 में high yield variety technology introduce की गई। तो उसमें ये था कि farmers को एनकरेज करना कि आप एच why we technology से अगर, अ, एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ करते हो तो बोला उससे आप जो भी प्रोडक्शन होगा उसको सरकार खरीदेगी, आप चिंता मत करो उस चीज़ के लिए। और उसका फ़ायदा ये हुआ कि एच why we technology के बेसिस पे जो प्रोडक्शन हुआ उसके बेसिस पे सरकार ने प्रोक्योरमेंट कर लिया और उसको फिर बाद में गरीब जनता में पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के अंडर में बांट भी दिया। तो इससे क्या हुआ, भुखमरी भी खत्म हो गई और farmers की वेलफेयर भी इंश्योर हो गई। पर आज का वक्त दूसरा है, आज भुखमरी नहीं है हमारे देश में। भुखमरी के बजाय आज अगर देखें, वैसे आती रहती है हंगर इंडेक्स में बहुत ज़्यादा वीक परफॉर्म करता है इंडिया, पर यहाँ पर जो डेटा शो करता है वो ये कि 60 मिलियन मैट्रिक टन 2020-21 के टाइम पे आप देखो राइस का प्रोक्योरमेंट किया है गवर्नमेंट ने, 43 मिलियन मैट्रिक टन वीट का प्रोक्योरमेंट किया है, और आज और इसके अलावा नाफेड ने भी 0.66 metric million metric ton pulses का प्रोक्योरमेंट किया है। और इसकी वजह से अभी हमारे जो फूड ग्रेन या ग्रेनरीज हैं, या फिर कह सकते हो जो भी स्टॉक है एफसीआई के पास में, वो ओवरफ्लो कर रहा है। बोला आज इस परिस्थिति में अगर एमएसपी को लीगलाइज करा दिया जाए तो कितना मुश्किल हो जाएगा। अब जब ये एमएसपी लॉन्च की गई थी तब ही ये केवल एक इंडिकेटिव प्राइस थी, इंडिकेट करना, लीगल प्राइस नहीं थी। तो बोला आज इस तरीके का अगर कदम उठा लिए ना, तो बोला पहले से ही हमें एक्सेस में फूड हमारा ख़राब हो रहा है और farmers को नुकसान होने का स्कोप दिख रहा है, बोला और ज़्यादा नुकसान हो सकता है इकोनॉमी को, farmers को और गवर्नमेंट को भी। ठीक है, इसके आगे इसके आगे राइटर्स ये बोल रहे हैं कि अगर राइस और वीट की बजाय दूसरे और सेगमेंट्स में अगर ये नज़रें गड़ानी शुरू कर दी कि हाँ जी तेईस की तेईस पल्सेज, तेईस की तेईस क्रॉप्स के लिए गवर्नमेंट अपनी तरफ से एमएसपी डिक्लेयर करती है, तो उनको सबको प्रोक्योर करने की फिर जिम्मेदारी सरकार पे ही आएगी, तो सरकार तो बर्बाद हो जाएगी। फिर राइटर ये बोल रहे हैं कि जब ये एमएसपी की बात आती है तो बहुत सारे स्टेट्स में बहुत नुकसान भी हुआ है। कैसे आप देखो कि छत्तीसगढ़ की बात करें, ठीक है, तो वहाँ पर जो मार्केट प्राइस थी उसके कंपैरिजन में एमएसपी का जो डिक्लेरेशन था ना वो कम था। ठीक है, तो वहाँ पर तीन सौ रुपये पर क्विंटल के हिसाब से farmers को एक तरीके से जहाँ पर भी एमएसपी के बेसिस पे बेचा गया ना, तो बोला नुकसान हुआ। यूपी में एक सौ दो रुपये पर क्विंटल के हिसाब से जब पर क्विंटल के हिसाब से नुकसान का सामना करना पड़ा, जब एमएसपी के ऊपर जब किसी भी किसान ने मार्केट प्राइस के बजाय एमएसपी पर उन्होंने अपनी जो प्रोड्यूस है उसको बेचा। बोले एग्जैक्टली बिहार, झारखंड, असम, यहाँ पर भी यही हाल है कि एमएसपी जो डिक्लेयर की जाती है वो मार्केट प्राइस से कम परफॉर्म करती है, तो बोले वो भी नुकसान वाली चीज़ है। तो बोले इस तरीके से ठीक बात नहीं है, मार्केट फोर्स काम करेगा तो ही ज़्यादा फायदा रह पाएगा सरकार को भी, इकोनॉमी को भी और, और इन farmers को भी। ठीक है, इसके आगे तेईस क्रॉप्स को अगर खरीदना शुरू कर दिया तो सरकार तो बर्बाद हो जाएगी। ठीक है, इसके अलावा इन्होंने अपनी तरफ से बोला हमने कैलकुलेशन की तो ये बताया कि अगर सरकार दस परसेंट भी जितना भी रिमेनिंग क्रॉप्स का प्रोडक्शन का परचेज कर लेती है, दो का तो करती है ही, चावल और गेहूं, अब बची हुई इक्कीस जो है उनका भी दस परसेंट अगर लेना, लेना शुरू कर देना सरकार, तो बोला पाँच पॉइंट चार लाख करोड़ रुपए का एनुअली दबाव है वो हो जाएगा सरकार पे। तो बोले इस तरीके से लीगलाइज करना बहुत ज़्यादा नुकसान वाली चीज़ हो जाएगी। ठीक है, तो राइटर्स जो हैं वो बोल रहे हैं कि आज की परिस्थिति में पीडीएस सिस्टम, एमएसपी को लीगलाइज करना, इन सारी चीज़ों में रिफॉर्म्स लाने ज़रूरी है, नहीं तो मुश्किलें कम नहीं हैं, बढ़ती चली जाएंगी। तो इसके लिए क्या किया जा सकता है? कुछ लोग तो ये बोलते हैं कि प्राइस डेफिशिएंसी स्कीम के ऊपर काम किया जा सकता है कि एमएसपी डिक्लेयर कर दी सरकार ने, मार्केट में जो कुछ भी बिक रहा है उस प्राइस को देख लिया, एमएसपी और मार्केट प्राइस के बीच में जो भी गैप है वो अगर एमएसपी ज़्यादा है और मार्केट प्राइस कम है तो सरकार उस पैसे को कॉम्पनसेट करेगी और farmers के अकाउंट में पैसा भेज देगी। पर इसका फ़ायदा मध्य प्रदेश में जब स्कीम लॉन्च की गई थी, जिसका नाम है यहाँ पर देख सकते हो भावांतर भुगतान योजना, 2017 में ये लॉन्च की गई थी खरीफ के लिए, आठ क्रॉप्स के लिए। आप देखो जो बिजनेसमैन थे ना, उन्होंने क्या दिमाग लगाया, ट्रेडर्स ने क्या दिमाग लगा लिया कि यार सरकार दे तो रही है पैसा, तो उन्होंने मार्केट में प्राइस बिल्कुल फॉल कर दी। अब देखो सरकार के ऊपर कितना लोड आ गया, farmers को तो जितना मिलना था वो मिल गया, बिजनेसमैन ने जो मार्केट प्राइस है वो बिल्कुल डाउन कर दी, लोबिंग कर ली। अब फार्मर आया मार्केट में बेचने के लिए, अब एमएसपी मान लो दो हज़ार रुपये पर क्विंटल के हिसाब से मान लो, कोई भी चीज़ का, मेज़ का मान लो, ठीक है। अब दो हज़ार रुपये पर क्विंटल एमएसपी डिक्लेयर कर दी और मार्केट में बिक कितना रहा है, पंद्रह सौ रुपये पर क्विंटल या हज़ार रुपये पर क्विंटल, तो डिफरेंस कितना आ गया, एक क्विंटल के ऊपर हज़ार रुपये आया कि नहीं। अब ये हज़ार रुपये कौन पे कर रहा है, सरकार farmers को देगी। तो बोला सरकार के ऊपर प्रॉब्लम आ गई थी इस तरीके से, तो ऐसे में सरकार ने इस स्कीम को ही डिसकंटिन्यू करना पड़ा। बोले ये तो काम नहीं कर गई, तो बोला अब क्या बचता है, एक ही ऑप्शन बचता है, रायथु बंधु योजना जो चल रही है तेलंगाना में, उसके बेसिस पे ये कि farmers को उनके अकाउंट में सीधा इनकम सपोर्ट दे दिया जाए पर हेक्टेयर बेस, पर हेक्टेयर बेसिस पे, कि सीधा उनके अकाउंट में पैसा दे दिया जाए और एमएसपी जो है उसको या फिर पीडीपी है उसको आप हटा दो। एक ये पॉइंट बताया जा रहा है और मार्केट को मार्केट के हिसाब से काम करने दो, ठीक है। तो ये कुछ बातें बताई जा रही हैं, इन चीज़ों को पहले हम वैसे डिस्कस कर चुके हैं। आज के वैसे तीनों आर्टिकल्स थे वो प्रीवियस जो आर्टिकल्स हमने डिस्कस किए हुए हैं उन्हीं से कनेक्टेड थे, ठीक है। अब लेते हैं समरी बचे हुए आर्टिकल्स की। इधर ये वाला आर्टिकल आप देख सकते हो, सैक्रिलेज एंड साइलेंस। अभी पंजाब में अमृतसर का जो हमने कल इंसिडेंट पढ़ा था, न्यूज़ भी डिस्कस की थी कि सैक्रिलेज का मतलब वही चीज़ होगी कि धर्म संबंधित कुछ भी ऐसी वस्तु या कोई भी फीलिंग, उसको अगर कोई भी हार्म करता है तो उसको फिर सैक्रिलेज या ब्लास्फेमी बोला जाएगा, ठीक है। जैसे कि गुरु गुरु ग्रंथ साहिब है, उनके पास में रखी हुई तलवार एक शख्स ने उठा ली, उसका रिजल्ट ये रहा कि उसको पीट पीट करके और मार ही दिया। तो बोले ये बात ठीक है कि किसी भी धर्म के साथ में अगर छेड़छाड़ की जाती है या फिर उनकी फीलिंग्स के साथ में कुछ गड़बड़ होती है तो वो डेफिनेटली नहीं होना चाहिए। पर दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो वहीं पर अगर उसी धर्म को प्रमोट करने वाले लोग कानून को अपने हाथ में लेकर के उस बंदे को मार देते हैं तो बोले ये भी जस्टिफाइड नहीं है। एडिटर एक ये चीज़ बोलना चाह रहे हैं। दूसरा, पॉलिटिकल क्लास की तरफ से इसके ऊपर कोई कमेंट नहीं आया है अभी तक, क्योंकि अभी जबकि वहाँ पर इलेक्शंस हैं उसके बावजूद भी, ठीक है। बोला इस तरीके का इंसिडेंट गोल्डन टेम्पल में तो हुआ ही है, बाकी एक इंसिडेंट और हो गया कपूरथला में। तो बोले इस तरीके से अगर एक्टिविटीज़ चलती रही तो पंजाब में जिस तरीके से ये कानून हाथ में लेने का ट्रेंड है, तो बोले ये तो कॉमन हो जाएगा, फिर सरकारें कैसे लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करेगी, रूल ऑफ लॉ की हम बात करते हैं वो कैसे चलेगा, ठीक है ना। तो इन इश्यूज़ पर बहुत सोच समझ करके काम करने की ज़रूरत है। एक तरफ हम राइट टू रिलीजन की बात करते हैं और दूसरी तरफ राइट टू लाइफ की बात भी करते हैं। जब आर्टिकल 20 और आर्टिकल 21 दोनों हमारे यहाँ पर एक इंडिविजुअल को ए, मतलब इमरजेंसी पीरियड में भी अवेलेबल होते हैं, वो अधिकार हम कैसे ख़त्म कर सकते हैं? अल्टीमेटली हैं तो हम एक डेमोक्रेटिक और कॉन्स्टिट्यूशनल डेमोक्रेसी, तो कैसे हम इन इसको इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ये चीज़ यहाँ पर बताई जा रही है कि बोले इस चीज़ के लिए पंजाब में बोले ऐसे इंसिडेंट्स होते रहते हैं, तो इसको करेक्ट आउट करना ज़रूरी है, नहीं तो पता पड़े कि अभी एक इंसिडेंट हुआ है फिर बाद में लाइन लग गई, है ना। इसके अलावा ये वाला आर्टिकल है इन बैड फेथ। अभी कर्नाटका में बीजेपी की गवर्नमेंट चल रही है, तो इन यहाँ पर एक बिल, ड्राफ्ट बिल इंट्रोड्यूस किया गया है, that is protection of religion to freedom और protection of rights to protection of right to freedom of religion bill 2021। इसमें ये कहा गया है कि कोई भी फोर्सफुली अगर किसी को भी कन्वर्ट करता हुआ मिला एक रिलीजन से दूसरे रिलीजन में, तो बोलो उसको फिर सज़ा दी जाएगी। और इसमें मेन फोकस है वो इस पे किया गया है कि जो 2% कर्नाटका की पॉपुलेशन को कॉन्स्टिट्यूट करने वाली माइनॉरिटी है, दैट इज़ क्रिश्चियंस. तो बोला क्रिश्चियंस जो हैं वो हिंदूज़ को कन्वर्ट कर रहे हैं, बोले एक तो ये कंसर्न यहाँ पर शो किया जा रहा है। दूसरा यहाँ पर ये कि मुस्लिम्स पर भी कहीं ना कहीं इस चीज़ को लेकर के अटैक किया जाता है। तो देखो पॉइंट यहाँ पर ये है कि बीजेपी रूल्ड गवर्नमेंट्स की अगर बात करें, फॉर एग्जांपल यूपी, हिमाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, इसी लाइन में अब कर्नाटका भी लाइन में लग चुका है जहाँ पर इस तरीके का कानून लाया जा रहा है। देखो इस तरीके के इंसिडेंट्स में पॉलिटिक्स अगर उलझी हुई है, जैसे यहाँ पर अगर वोट बैंक की बात करें, ठीक है, मेजोरिटी माइनॉरिटी इस तरीके से, तो इसमें वोट बैंक वाले मुद्दे पर तो हमें इतना ज़्यादा कमेंट करना नहीं होता है बीइंग एन एडमिनिस्ट्रेटर। पर हाँ, हमसे अगर कोई पूछे कि आपके हिसाब से क्या होना चाहिए, तो आप और हम एक ही चीज़ बोल सकते हैं। देखो एविडेंस बेस्ड चीज़ होनी चाहिए, ठीक है। कहीं पर भी फोर्सफुल कन्वर्जन है वो डेफिनेटली हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल्स में कहीं पर लिखा हुआ नहीं है। इवन हमारे यहाँ पर जो सेक्युलरिज्म है उसमें भी प्रिंसिपल डिस्टेंस का कॉन्सेप्ट है, जिसमें यह है कि कहीं कर कहीं पर भी राइट टू रिलीजन जो कि आर्टिकल 25, 26, 27, 28 के अंडर में दिया हुआ है, अगर कहीं पर भी इन राइट्स का वायलेशन होता है तो स्टेट वहाँ पर इंटरवीन करेगा। साथ में ये भी कि एक इंडिविजुअल अगर अपने राइट टू रिलीजन को प्रमोट कर रहा है या फिर एक्सरसाइज कर रहा है कि हाँ जी अपने धर्म को प्रचारित करना, प्रसारित करना, प्रोफेस करना, प्रोपोगेट करना, एक्सरसाइज करना, वो अगर पब्लिक ऑर्डर, मोरालिटी को और या नेशनल सिक्योरिटी को बिना कॉम्प्रोमाइज़ किए हुए करता है तो कोई इश्यू नहीं है।
पर अगर वहां पर इन चीज़ों को चैलेंज कर दिया तो फिर वहां पर स्टेट that mean सरकार का रोल आ जाता है। ठीक है जी, तो इस तरीके से हम वहां पर सजेशन दे सकते हैं। बाकी तो अपने अपने मुद्दे अपने अपने तरीके ऐसे हैं। आप एक चीज़ हमेशा ध्यान रखना, जब कहीं पर भी फंसते दिखो ना, मैं पहले भी बता चुका हूँ, फंसो ना कहीं पर भी कि यार यहाँ पर मेरा क्या ओपिनियन होना चाहिए, कॉन्स्टिट्यूशन को रट लो। कॉन्स्टिट्यूशन इतनी हेल्प करेगा तुम्हारी कि ज़िंदगी भर तुम्हें करना क्या है, तुम कॉन्स्टिट्यूशन की शपथ लोगे, कॉन्स्टिट्यूशन के लिए तुम्हें काम करना है, तो इसी चीज़ के बारे में सोचना शुरू कर दो। और जहाँ पर भी फंसने वाले हो जाओ ना, तो राइट टू कॉन्स्टिट्यूशन, मतलब हर जगह पे बैक टू द कॉन्स्टिट्यूशन, कि हाँ आप फंडामेंटल्स पे आ जाओ और वहाँ से रीस्टार्ट करो, समझ में आ जाएगा कि मेरा क्या ओपिनियन होना चाहिए। कहीं पर भी अगर पार्टीशनशिप आ जाए ना आपके दिमाग में कि हाँ जी कांग्रेस अच्छी है कि बीजेपी अच्छी है, ओपिनियन रखो बेशक, पर आप ये कहो कि कांग्रेस ही अच्छी है, वहाँ गड़बड़ हो जाएगी, ध्यान रखना। आपको बीजेपी में जो अच्छी चीज़ें हैं वो बताओ, तृणमूल कांग्रेस की अच्छी बातें हैं वो बताओ, और जो कमियां हैं इन पॉलिटिकल पार्टीज़ में वो भी आपको पता होनी चाहिए। क्योंकि हो सकता है, एक बार मैंने देखा था विकास दिव्य कीर्ति सर का वीडियो, तो उसमें उन्होंने बोला भी था, और ये चीज़ रियलिटी भी है, क्वेश्चन आ सकता है इंटरव्यू में कि भाई आप ये बताओ कि कौन सी पॉलिटिकल पार्टी अच्छी है, तो आपको एक बैलेंस्ड व्यू रखना है कि भाई इसमें ये अच्छाई है और इसमें ये कमियां हैं, इसमें ये अच्छाइयाँ हैं, इसमें ये कमियां हैं। और मेरे हिसाब से एक परफेक्ट पॉलिटिकल पार्टी, अगर, अगर वो पूछे कि आपके हिसाब से कैसे पॉलिटिकल पार्टी होनी चाहिए, तो आप केवल और केवल कॉन्स्टिट्यूशन की बात करके कह सकते हो। आपको रेफरेंस कॉन्स्टिट्यूशन का देना है, ठीक है ना, आपको बैलेंस्ड व्यू बनाना है, और कॉन्स्टिट्यूशन हमारा बहुत ही बैलेंस्ड है। इसके आगे लास्ट ये वाला जो आर्टिकल है, सच एडो अबाउट अ मीटिंग, कल परसों कल ही परसों हमने सैटरडे को एक Discussion किया था जिसमें एस वाई कुरैशी जी का आर्टिकल था, जिसमें ये था कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर और जो इलेक्शन कमिश्नर्स हैं उनका प्रिंसिपल सेक्रेटरी के साथ मिलना, बोले ये अपने आप में बहुत ही ज़्यादा दुखद है, क्योंकि जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है that is a constitutional body, और कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी एक एग्जीक्यूटिव के सामने जाकर के बात करे तो बोला वहाँ पर डिग्निटी बहुत ज़्यादा डिक्लाइन एक हो जाती है। तो उसी चीज़ को काउंटर कर रहे हैं यहाँ पर प्रबीर के बासु, जो कि पहले सेक्रेटरी रह चुके हैं ministry of agriculture government of India में। इनका ये कहना है कि भाई अगर एक बार एक इंस्टीट्यूशन दूसरे इंस्टीट्यूशन को इनवाइट करे बातचीत करने के लिए, तो वहाँ पर कौन सी डिग्निटी कॉम्प्रोमाइज़ होती है, समझ में नहीं आ रहा, पहली चीज़ तो। दूसरा एक चीज़ यहाँ पर मैंने जो वर्ड्स का जो पॉइंट निकाला है वो ये, एस वाई कुरैशी जी तो ये बोल रहे थे समन करना, वर्ड्स का बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है। समन करना कि प्रिंसिपल सेक्रेटरी ने ऑर्डर किया चीफ इलेक्शन कमिश्नर को कि आप आओ हमसे बात करो, ऑर्डर किया।
और यहाँ पर ये जो राइटर हैं प्रबीर के बासु, ये शो कर रहे हैं, बोला इनवाइट किया। अब इनविटेशन और समन में रात दिन का अंतर है, और मुझे जो जो डिफरेंस दिखाया दोनों आर्टिकल्स में यही दिखाया। वहां पर एस वाई कुरैशी जी ने वर्ड यूज किया समन। अब समन करना तो देखो वाकई में कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी के लिए अपने आप में क्वेश्चन मार्क है। दूसरी चीज़ एस वाई कुरैशी जी का कंसर्न ये था कि भाई जहां पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर को अगर प्रिंसिपल सेक्रेटरी के साथ कंपेयर करें तो बोला जो रैंकिंग का प्रेसिडेंस अगर देखें तो उसमें चीफ इलेक्शन कमिश्नर बहुत ऊपर आते हैं। तो बोला एक लोअर रैंक या लोअर कैटेगरी या लोअर रैंक के इंडिविजुअल या फिर एंटिटी या फिर इंस्टीट्यूशन के द्वारा अपर एंटिटी को अगर समन किया जाए तो वो कहाँ तक चल पाएगा? क्या इस, इसमें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को प्रिंसिपल सेक्रेटरी अगर बुलाते कि आप आओ यहाँ पर और उनको समन करते तो वो आते क्या? तो समन वर्ड है ना, ये कहीं ना कहीं इशू क्रिएट कर रहा है। मैंने ये अच्छे से देखा है, इसमें इन्विटेशन वर्ड यूज़ कर रहे हैं। अब रियलिटी तो भगवान जाने इनवाइट किया था कि समन किया था, और जहां तक है इनविटेशन दे दिया होगा, ठीक है। अब समन करना तो ये हो गया कि हाँ जी आपने कुछ गड़बड़ किया, आप यहाँ पर आओ, आपकी पेशी है, ठीक है। तो ये देखने वाली बात है कि हुआ क्या था। बाकी यहाँ पर राइटर जो है एस वाई कुरैशी जी को क्रिटिसाइज कर रहे हैं, बोला आप रिटायर हो चुके हो, आप शांति में रहो, अपने जूनियर्स को काम करने दो, वो भी सोच समझ करके काम कर रहे हैं। ये राइटर यहाँ पर बोलना चाह रहे हैं। और मुझे जो समझ में आया वो इनविटेशन और समन वर्ड का इशू है, ठीक है। अब हुआ क्या था वो तो वही जाने जो इन्वॉल्व पार्टीज हैं, राइट। तो इस Discussion में जो भी था वो हमने देख लिया, और बाकी आप भी अपने हिसाब से बता सकते हो, ओपिनियन दे सकते हो कमेंट बॉक्स में, ठीक है। Thank you very much for watching this video.